भारत की प्रगती का एक स्वप्न आज जापान के सयोग से साकार होने जा रहा है। परियोजना का प्रतम कदम होगा वदोद्रा में एक प्रशिक्षन केंद्र का निर्माण जहां 4,000 से अधिक कर्मचारियों को नई तकनीकी का प्रशिक्षन दिया जाएगा और फिर नदी, सड़क और रेल लाइन्स को पार करते हुए कई पुलों का निर्माण होगा। अधिक नागरिकों के आर्थिक विकास को बढ़ावा देते हुए आगे बढ़ेगा ये रेल मार्क। जापान के तकनीकी सहयोग से बनी ये रेल अतुल्निय होगी। इस उच गती के रेल के आने से राश्ट्र की उन्नती होगी वह नव भारत का निर्माण होगा। एतिहासिक साबरमती स्टेशन का नवीनी करण होगा जो इस परियोजना का आरम स्थल है। 320 किलोमिटर प्रती घंटे की गती से चलने वाली इस ट्रेन की अंतर राश्ट्रिय मानुकों के अनुसार सखन जाच होगी। मुंबई टर्मिनल से एहंदवाद के 8 घंटे के सफर को मातर 2 घंटे में तै करेगी ये हाइस्पीड रेल। सालाना 1.5 करोड यात्री इस से लाभानवित होंगे वह भारत का नाम उचगती रेल के आधुनिक तक्नीकी का सफल उपयोग करने वाले राश्ट्रों की शेणी में अंकित हो जाएगा। और इस प्रकार संकल्प से संव्रिद्धी की ये गौरव्यात्रा पूरी होगी।